नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Sameer Pathshala में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Paradise Lost को। Paradise Lost की मैं इसमें पूरी समरी को आपको दोस्तों अच्छे से समझा दूंगा। मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता देता हूं कि हम इस वीडियो में क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। इस वीडियो में दोस्तों हम Paradise Lost के Key Facts को, इसमें करेक्टर्स कौन-कौन से हैं, सारे करेक्टर्स को मैं आपको समझाऊंगा और इसकी समरी को, ये सारी चीज़ें दोस्तों हम इस वीडियो में अच्छे से समझ लेंगे। तो वीडियो जो है थोड़ा सा लंबा होगा, इसलिए आप वीडियो के अंत तक दोस्तों बने रहें। शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले इसके Key Facts से। सबसे पहला की फैक्ट जो है दोस्तों इसका है Paradise Lost जो है वो एक एपिक पोयम है। दूसरा है दोस्तों ये Paradise Lost जो है पब्लिश्ड हुई थी 1667 में पब्लिश किया गया था इसको। दोस्तों ये दो एडिशन में आई थी, Paradise Lost जो है दो एडिशन में आई थी। इसका फर्स्ट एडिशन जो है दोस्तों उसके अंदर 10 बुक्स थी, ठीक है, 10 बुक्स थी, और वो कब पब्लिश्ड हुआ था 1667 में। दूसरा एडिशन दोस्तों, इसका सेकंड एडिशन जो है वो कब पब्लिश हुआ था दोस्तों 1674 में, और इसके अंदर दोस्तों कितनी बुक्स थी, 12 बुक्स थी, ठीक है। तो बढ़ते हैं आगे। Paradise Regained is the sequel of Paradise Lost came in 1671। Paradise Lost का दोस्तों एक सीक्वल भी था, सीक्वल मतलब एक तरह से सेकंड पार्ट कह दीजिए उसको, वो आया था 1671 में। Paradise Lost को दोस्तों ब्लैंक वर्स में John Milton ने लिखा है। ब्लैंक वर्स क्या है, जिसके अंदर दोस्तों मीटर का इस्तेमाल तो हो लेकिन राइमिंग स्कीम ना हो। ब्लैंक वर्स में ज्यादातर राइटर्स दोस्तों आयाम्बिक पेंटामीटर का इस्तेमाल करते हैं। तो ब्लैंक वर्स से आपको ये याद रखना है, ब्लैंक वर्स वो होता है जिसमें मीटर का इस्तेमाल होता है लेकिन राइमिंग को फॉलो नहीं किया जाता। Paradise Lost में जो है ग्रांड स्टाइल जो था, जिसमें Milton जो है बहुत ही मशहूर थे, जिसके लिए जाने जाते थे Milton, उसमें Milton ने इसे लिखा है। दोस्तों Paradise Lost के अंदर बुक नंबर 7 जो थी वो शॉर्टेस्ट बुक थी, उसके अंदर 640 लाइन थी। जो बुक नंबर 7 है दोस्तों वो शॉर्टेस्ट बुक थी, यानी सबसे छोटी बुक जिसके अंदर 640 लाइन थी। और जो लॉन्गेस्ट बुक थी दोस्तों वो बुक नंबर 9 थी, जिसके अंदर 1189 लाइंस थी, राइट। तो Paradise Lost को दोस्तों John Milton ने अपने लाइफ के अंतिम फेज में लिखा था। ये दोस्तों कुछ की फैक्ट्स हैं जो आपको याद रखने हैं। अब शुरू करते हैं दोस्तों इसके करेक्टर्स से। इसकी करेक्टर लिस्ट को मैं आपको पूरी तरह से समझाऊंगा।
सबसे पहला करेक्टर है दोस्तों इसका लूसीफर। लूसीफर जो है कौन है? भगवान के पास एक आर्क एंजल है। भगवान के पास दो तरह की एंजल थी दोस्तों, एक तो ऑर्डिनरी एंजल्स मतलब ज्यादा शक्तिशाली नहीं थी, और दूसरी आर्क एंजल्स। आर्क एंजल्स मतलब ऑर्डिनरी से उनके पास ताकत ज्यादा होती थी, तो बहुत सारी आर्क एंजल्स भी थी भगवान के पास, राइट। तो लूसीफर भी दोस्तों उनमें से एक था, उसके पास बहुत ज्यादा ताकत थी। तो इसको लूसीफर को दोस्तों समय के साथ इतना घमंड हो गया था अपनी ताकत पर कि वो भगवान से कम नहीं मानता था अपने आप को, मतलब भगवान से इंफीरियर नहीं मानता था। वो सोचता था कि भगवान के जितनी ही ताकत मेरे अंदर भी है। इसने एक बार क्या सोचा दोस्तों कि मैं यदि भगवान के साथ बगावत कर दूं तो मैं यहां का राजा शायद बन पाऊं या ना बन पाऊं, लेकिन भगवान मुझे सजा देंगे और वो मुझे हेल में डाल देंगे और मैं वहां का जाकर राजा बन जाऊंगा। तो उसने उस टाइम पे एक स्टेटमेंट बोला था दोस्तों, better to reign in hell than serve in heaven. ये बोला था दोस्तों किसने? सैटन ने, मतलब जो अभी स्वर्ग में लूसीफर है। तो दोस्तों इसने क्या किया, गॉड की जो कुछ आर्क एंजल्स थी और एंजल्स थी उनको अपनी तरफ मिला लिया और उसने लूसीफर ने गॉड की आर्मी के साथ क्या किया, युद्ध किया। अब गॉड की आर्मी ने इनको हरा दिया और इन्हें कहां फेंक दिया, हेल में फेंक दिया। अब हेल में जब ये पहुंच गया तो इसे लूसीफर को दोस्तों हम सैटन के नाम से जानेंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये लूसीफर सैटन में बदल गया। नेक्स्ट करेक्टर है दोस्तों इसका God the father. God the father कौन है दोस्तों? जिन्होंने स्वर्ग को, नर्क को, दुनिया को बनाया है, इन सब की रचना की है। इनको सभी चीजों के बारे में दोस्तों मालूम है क्योंकि इन्होंने ही सब कुछ बनाया है, इसीलिए इन्हें पहले ही सब कुछ पता चल जाता है। तो दोस्तों इनका नाम इस Paradise Lost में गॉड द फादर है। नेक्स्ट करेक्टर है दोस्तों इसमें the son of God. The son of God कौन है दोस्तों? भगवान का बेटे हैं ये, ठीक है, ये भगवान के बेटे हैं दोस्तों। ये बाद में जब अंत आएगा इस प्ले का, इस कहानी का, तो ये बाद में दोस्तों धरती पर जन्म लेंगे जीसस क्राइस्ट के रूप में और इंसान जाति के जितने भी पाप हैं उनको अपने सर ले लेंगे। और इनका एक रोल और है, जब एडम और ईव फ्रूट ऑफ नॉलेज को खा लेते हैं तो यही जाते हैं भगवान के बेटे सजा देने के लिए एडम और ईव को।
नेक्स्ट करेक्टर है दोस्तों इसका एडम। एडम कौन है दोस्तों? ये धरती का पहला इंसान है, ठीक है। कौन सा इंसान है दोस्तों? मेल, जिसे हिंदी में हम नर कहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जब भगवान ने गार्डन ऑफ ईडन को बनाया था तो उसमें बहुत सारे पेड़, पक्षी, पौधे, सारी चीजें उन्होंने बनाई थी और साथ में एक इंसान बनाया एडम। एडम के पास अपना कोई भी कंपेनियन नहीं था। तो दोस्तों इसका अगला करेक्टर है ईव। ईव जो है इस धरती की दोस्तों दूसरा इंसान है और पहली औरत है, ठीक है। पहली मादा मतलब पहली औरत है और दूसरा इंसान है। दोस्तों ये एडम जो है जब गार्डन ऑफ ईडन बनाया था भगवान ने, वहां पर अपने आप को बहुत अकेला फील करता था। अब ये अकेला फील करता था तो एडम ने भगवान से क्या की, प्रार्थना की कि भगवान आपने यहाँ पर सबका कंपेनियन बनाया है लेकिन मेरा कंपेनियन नहीं बनाया है, मेरा साथी नहीं बनाया है, तो मेरा भी कोई साथी बना दो। तो भगवान ने क्या किया दोस्तों, इस एडम की रिब से, रिब मतलब पसली से क्या किया इन्होंने, ईव को बनाया, ठीक है। तो एडम का भी एक कंपेनियन गार्डन ऑफ ईडन के अंदर आ गया। नेक्स्ट करेक्टर है दोस्तों बिएल्जीबब। बिएल्जीबब कौन है? ये ये सैटन है। सैटन का सेकंड इन कमांड है। सेकंड इन कमांड को हिंदी में मैं कहूं तो सहायक अध्यक्ष। दोस्तों जब सैटन और इसके सभी साथी नर्क में डिस्कस करते हैं कि किस तरह से हम भगवान से बदला लें अपनी इस, जैसे उन्होंने हमें नर्क में फेंक दिया तो इस चीज का हम किस तरह से भगवान से बदला दें, तो ये सजेशन कौन देता है दोस्तों? बिएल्जीबब देता है। और इसके सजेशंस को दोस्तों ये सैटन मान भी लेता है। नेक्स्ट करेक्टर है दोस्तों सिन। सिन कौन है? सिन है दोस्तों सैटन की बेटी, ठीक है। ये सैटन जो है इसकी बेटी है ये सिन। अगला करेक्टर है दोस्तों इसमें डेथ। डेथ जो है ये दोस्तों सैटन का और सिन का बेटा है। जो ये सैटन है एक बार दोस्तों अपनी बेटी के साथ ही ये फिजिकल रिलेशन बनाता है, जिससे इन्हें एक बेटा होता है। उस बेटे का नाम क्या है? डेथ है। तो नेक्स्ट करेक्टर है दोस्तों इसमें गैब्रियल। गैब्रियल भी दोस्तों भगवान के पास एक आर्क एंजल है, जो दोस्तों स्वर्ग से लेके गार्डन ऑफ ईडन तक की सीढ़ियां हैं उनका पहरेदार है। ये दोस्तों गैब्रियल जो है कभी भी गार्डन ऑफ ईडन में घूमता हुआ आ जाता है। नेक्स्ट करेक्टर है दोस्तों इसमें राफेल। राफेल भी भगवान का दोस्तों एक आर्क एंजल है, लेकिन इसे जो भगवान है एक मैसेंजर के रूप में इस्तेमाल करते हैं। जब एडम और ईव को करप्ट करने के लिए गार्डन ऑफ ईडन में शैतान आता है तो राफेल को दोस्तों भगवान भेजते हैं और उसको कहते हैं कि जाओ समझाओ एडम और ईव को, कहीं वो शैतान की बातों में आके फ्रूट ऑफ नॉलेज को ना खा ले। अगला करेक्टर है दोस्तों इसमें यूरियल। यूरियल कौन है दोस्तों? ये गार्डन ऑफ ईडन को जो गेट हैं उनकी पहरेदारी करता है, मतलब अर्थ में और गार्डन ऑफ ईडन में जो एंट्री का जो गेट है उसकी पहरेदारी करता है दोस्तों ये यूरियल। अब दोस्तों ये जो है बहुत ही सीधा साधा है। एक बार सैटन जब गार्डन ऑफ ईडन में पहली बार अंदर प्रवेश करने के लिए आता है तो वो इस यूरियल को मूर्ख बनाकर बड़ी ही आसानी से गार्डन ऑफ ईडन में प्रवेश ले लेता है। अगला करेक्टर है दोस्तों इसमें एब्डियल। एब्डियल जो है दोस्तों, एक बार क्या हुआ था, जब सैटन की आर्मी के साथ युद्ध हुआ था भगवान की आर्मी का, तो उसमें जो था ये बागी था एब्डियल, लेकिन इसे बहुत जल्दी समझ में आ गया था कि हमने भगवान के साथ बगावत करके बहुत गलत किया है, तो ये वापस दोस्तों भगवान के पास पहुंच जाता है। इनका जो करेक्टर है दोस्तों वो क्या दिखाता है हमें, ये पश्चाताप की शक्ति को दिखाता है कि किस तरह से पश्चाताप में शक्ति होती है। यदि हमने कोई गलती की है तो हम उस गलती को माफ करवा सकते हैं भगवान से, क्योंकि हम अपनी गलती का पश्चाताप करेंगे। अगला करेक्टर है दोस्तों इसमें माइकल। माइकल जो है दोस्तों ये सारे के सारे आर्क एंजल्स जो हैं उनका क्या है दोस्तों, ये चीफ है। जब भगवान की आर्मी और सैटन की आर्मी का दोस्तों युद्ध हुआ था तो इसमें ये माइकल जो था दोस्तों सेनापति के रूप में था भगवान की आर्मी की तरफ से। देखिए ये बहुत ही शक्तिशाली है, इसके हाथ में यहाँ पर ढाल है और यहाँ पर तलवार है। I hope दोस्तों ये सारे के सारे करेक्टर्स आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो बढ़ते हैं दोस्तों हम इसकी अब कहानी की तरफ। दोस्तों John Milton ने Paradise Lost को लिखने के लिए बाइबल से कुछ लाइन ली हैं, उन्हें एक्सपेंड करके उन्होंने Paradise Lost को लिखा है। इन बाइबल्स की लाइंस में हमें क्या देखने के लिए मिलेगा दोस्तों, फॉल ऑफ मैन की स्टोरी देखने के लिए मिलेगी, जिसमें हमें पता चलता है एडम और ईव को किस तरह से गार्डन ऑफ ईडन से निकालकर अर्थ पर फेंक दिया गया। गार्डन ऑफ ईडन में जब तक वे थे तो वो क्या थे दोस्तों, अमर थे, लेकिन जब वो अर्थ पर आ गए तो उन्हें डेथ को भी एक दिन प्राप्त करना पड़ेगा।
तो दोस्तों जब John Milton Paradise Lost को लिखने के लिए जाते हैं तो वो सबसे पहले क्या करते हैं, वो म्यूज का आवाहन करते हैं। म्यूज मतलब स्वर्ग की देवियों का। वो उनसे मदद मांगते हैं कि मैं बाइबल की कुछ लाइंस को एक्सपेंड करने जा रहा हूं, एक्सप्लेन करने जा रहा हूं, तो मुझे आपका इसमें साथ चाहिए लिखने के लिए। तो वो उन देवियों का आवाहन करता है। तो शुरू करते हैं दोस्तों इस कहानी को। इस कहानी की शुरुआत में दोस्तों आपको लूसीफर नाम का एक आर्क एंजल देखने के लिए मिलेगा, जो भगवान का बहुत ही ब्यूटीफुल और शक्तिशाली आर्क एंजल है। ये भगवान के साथ ही दोस्तों काम करता है, लेकिन समय के साथ साथ क्या होता है, इसकी सोच बदलती चली जाती है। ये सोचता ही किसी भी एंगल से दोस्तों भगवान से कम नहीं है, उसकी शक्तियां भी भगवान के इक्वली हैं। तो ये सोचता है कि क्यों ना मैं भगवान के साथ बगावत कर दूं। इसे अच्छे से पता है यदि ये भगवान की आर्मी से हार गया तो इसे नर्क में फेंक दिया जाएगा। लेकिन ये लूसीफर फिर भी क्या सोचता है, ये कहता है better to reign in hell than serve in heaven. इसका मतलब है कि यदि वो भगवान की आर्मी से हार भी गया तो वो हेल का राजा बन जाएगा, लेकिन उसे हेवन में रहकर तो हमेशा हमेशा गुलाम ही बन के रहना पड़ेगा। तो दोस्तों ये क्या करता है लूसीफर, भगवान की आर्मी के कुछ आर्क आर्क एंजल जो हैं उनको अपनी तरफ कर लेता है और कुछ एंजल्स को भी अपनी तरफ कर लेता है। और क्या करता है, ये भगवान की आर्मी के साथ दोस्तों युद्ध करने लगता है। ठीक है, इस युद्ध में भगवान की आर्मी दोस्तों लूसीफर को और उसके साथियों को बुरी तरह से हरा देती है और उन्हें जंजीर में बांधकर दोस्तों कहां फेंक देती है, नर्क में फेंक देती है। जब ये दोस्तों लूसीफर को और इसके आदमियों को नर्क में फेंक दिया जाता है तो तभी से दोस्तों ये लूसीफर को हम सैटन के नाम से जानेंगे। तो इस तरह से ये लूसीफर दोस्तों सैटन बन गया। अब दोस्तों ये सारे के सारे सैटन और उसके साथी जब नर्क में पहुंच जाते हैं जंजीरों में से, तो ये बहुत जल्दी छूट जाते हैं। अब ये नर्क में ही दोस्तों एक जगह बनाते हैं जहां पर ये अब सब मिलकर भगवान को हराने का प्लान बना सकें। एक एक तरह से कॉन्फ्रेंस रूम बनाते हैं दोस्तों। उस कॉन्फ्रेंस रूम का नाम होता है पेंडामोनियम। इस पेंडामोनियम नाम की जगह पर दोस्तों ये सारे जो सैटन और उसके साथी हैं, डेविल्स हैं, वो बैठकर मीटिंग करते हैं और वो सोचते हैं कि किस तरह से गॉड द फादर को हराया जाए। एक दिन दोस्तों इसी तरह की मीटिंग हो रही होती है, वहां पर सारे के सारे डेविल्स बैठे होते हैं। तो तभी दोस्तों ये बेल्ज़ेबब बताता है सैटन को कि भगवान ने एक क्रिएशन की है, उन्होंने गार्डन ऑफ ईडन को बनाया है जिसमें उन्होंने पेड़ पौधे पशु पक्षी और सबसे खास चीज क्या बनाया है दोस्तों, उन्होंने इंसान को बनाया है। यदि हम भगवान की बनाई हुई इस क्रिएशन को करप्ट कर देते हैं, मतलब कि बुरी तरह से बिगाड़ देते हैं, तो भगवान को हम हरा देंगे, ऐसा इन डेविल्स का दोस्तों मानना है। तो सैटन जो है दोस्तों इस बात से राजी हो जाता है, कहता है कि ठीक है, एग्री हो जाता है।
कहता है कि ठीक है कि भगवान की जो बनाई हुई क्रिएशन है इसको हम बिगाड़ेंगे। तो ये दोस्तों सैटन निकल जाता है कहाँ के लिए? धरती पे गार्डन ऑफ ईडन को ढूंढने के लिए। लेकिन ये सैटन दोस्तों जैसे ही धरती पे जाने की तैयारी करता है नर्क से, तो इसे अपने नर्क के द्वार पर कौन मिलते हैं? दोनों बच्चे मिलते हैं, सिन और डेथ। ये इन दोनों से कहता है कि तुम मेरे लिए एक पुल बनाओ जिससे मैं नर्क से लेकर धरती पर आसानी से आ और जा सकूं। तो ये दोनों सिन और डेथ दोस्तों एक पुल बनाते हैं अपने पिता सैटन के लिए, जिससे ये धरती पर आसानी से आ जा सकता है। दूसरी तरफ दोस्तों भगवान को भी इस सैटन की हरकतों के बारे में पता चल गया है कि वो मेरे द्वारा बनाई हुई क्रिएशन, जो मैंने गार्डन ऑफ ईडन में पेड़ पौधे पशु पक्षी इंसान को बनाया है, उन्हें करप्ट करने की कोशिश करेगा। यदि ऐसा हुआ और उसने इंसान को करप्ट की कर दिया तो इंसान को क्या पूरी उसके बाद आने वाली पीढ़ियों को भी बड़ी सजा भुगतनी पड़ेगी। इसके बाद दोस्तों मेरे बेटे जो हैं, जिनको सन ऑफ गॉड के नाम से हम जानते हैं, वे भी धरती पर दोस्तों जीसस क्राइस्ट के रूप में जन्म लेंगे और मानव जाति के सारे पापों को अपने ऊपर ले लेंगे। इसलिए भगवान सोचते हैं सैटन को किसी भी रूप में रोकना होगा। दूसरी तरफ दोस्तों ये सैटन के लिए पुल बना दिया गया है इसके बच्चों के द्वारा। ये नर्क से धरती पर आ गया है, ये गार्डन ऑफ ईडन को ढूंढ रहा है। काफी देर गार्डन ऑफ ईडन को इसने ढूंढा, बहुत दिनों तक ये ढूंढता रहा दोस्तों। आखिरकार इसे सैटन को गार्डन ऑफ ईडन दोस्तों मिल जाता है, लेकिन गार्डन ऑफ ईडन के दरवाजे पर तो एक पहरेदार है दोस्तों यूरियल। अब इसको मूर्ख बनाने के लिए क्या करता है दोस्तों, ये सैटन एक एंजल का रूप बदलता है और वहां पर जाकर इस यूरियल से कहता है कि भगवान की बनाई हुई इस क्रिएशन को मैं देखना चाहता हूं और तुम यहां के गार्ड हो, मैं तुम्हारे हथियारों को भी देखना चाहता हूं और उन सभी चीजों की मैं तारीफ करना चाहता हूं जो तारीफ के लायक हैं। मैं जानता हूं भगवान ने जो क्रिएशन की है वो तारीफ के लायक ही होगी। तो दोस्तों ये यूरियल क्या करता है, इस सैटन को आज्ञा दे देता है गार्डन ऑफ ईडन में जाने की। अब ये सैटन दोस्तों गार्डन ऑफ ईडन में घुस जाता है। जैसे ही ये गार्डन ऑफ ईडन को देखता है तो गार्डन ऑफ ईडन को चमचमाता देख ये खुश तो बिल्कुल भी नहीं होता, बिल्कुल सरप्राइज्ड हो जाता है कि भगवान ने ये कितनी अच्छी चीज बनाई है। ये पूरे गार्डन ऑफ ईडन में घूमता है, वहां पर सारी चीजें देखता है कि पेड़ पौधे पशु पक्षी हवा पानी सब चीज को देखता है। अब घूमते घूमते इसकी नजर पड़ती है दोस्तों दो इंसान पर, एडम और ईव पर।
ये दोनों आपस में बात कर रहे हैं, एडम और ईव। ये कह रहे हैं कि इस गार्डन ऑफ ईडन में जो भी चीज है वो सारी की सारी हमारी हैं, हम इन्हें किसी भी तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन फ्रूट ऑफ नॉलेज को हम नहीं खा सकते। भगवान ने खाने के लिए हमें मना किया हुआ है। ये ट्री जो है ये फॉरबिडन ट्री है, इसके ऊपर एप्पल्स आते हैं जिन्हें हम फ्रूट ऑफ नॉलेज के नाम से जानेंगे। इन फ्रूट ऑफ नॉलेज को ये एडम और ईव दोस्तों नहीं खा सकते हैं। ये बात दोस्तों एडम और ईव के मुंह से कौन सुन लेता है? ये सैटन सुन लेता है। अब ये सैटन कहता है कि मैं किसी भी तरह से एडम और ईव को ये जो फल हैं वो खिलाकर रहूंगा। तभी दोस्तों गार्डन ऑफ ईडन में घूमता घूमता ये गैब्रियल आ जाता है, जो स्वर्ग से लेके गार्डन ऑफ ईडन तक की जो सीढ़ियां हैं उनका पहरेदार है। उसकी निगाह पड़ती है दोस्तों इस सैटन पर। पहले तो ये सैटन सोचता है कि मैं इस गैब्रियल से दोस्तों लड़ाई कर लूं। तभी दोस्तों आसमान में एक बिजली चमकती है और इस सैटन को पता चल जाता है कि ये बिजली की जो चमक है वो बता रही है कि जो गॉड हैं, भगवान हैं, अगर मैंने गैब्रियल से युद्ध किया तो वो प्रकट हो जाएंगे और मुझे हार का सामना करना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों ये सैटन क्या करता है, वहां से निकल जाता है। इसके बाद दोस्तों गार्डन ऑफ ईडन की और गार्डन ऑफ ईडन में रहने वाले जीव जंतुओं की, इंसानों की भगवान को बड़ी चिंता होने लगती है। तभी वो अपने एक आर्क एंजल राफेल से कहते हैं कि तुम जाओ और एडम को समझाओ कि एडम यहां पर किसी भी वक्त सैटन आ सकता है, उसकी बातों में तुम आकर जो फ्रूट ऑफ नॉलेज है उसे मत खा लेना, वरना तुम्हें इसकी बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। दोस्तों ये राफेल आता है भगवान की आज्ञा के बाद कहां पर, गार्डन ऑफ ईडन में, और वो आकर मिलता है इस एडम से और उन्हें समझाता है कि तुम सैटन की बातों में आकर कोई फल, यहाँ का जो फॉरबिडन ट्री है, फ्रूट ऑफ नॉलेज है, उनको मत खा लेना। क्यों? क्योंकि सैटन भगवान से बदला लेना चाहता है। एक बार लूसीफर जब तो वो था तो उसकी सेना का और भगवान की सेना का युद्ध हुआ था, तो भगवान की सेना ने उन्हें उठाकर नर्क में फेंक दिया था। उसी का बदला लेने के लिए सैटन गार्डन ऑफ ईडन में आया था और वो तुम्हें करप्ट करने की कोशिश करेगा। तो दोस्तों ये एडम जो है इस राफेल से और भी क्वेश्चन पूछता है। वो कहता है कि क्या तुम मुझे बता सकते हो कि भगवान ने किस तरह से स्वर्ग, नर्क और दुनिया की इसकी रचना की है। तो राफेल थोड़ी तो बातें दोस्तों बताता है, लेकिन वो उससे कहता है कि तुम्हें ज्यादा जानना जरूरी नहीं है, जरूरी यह है कि तुम किसी भी तरह से इस सैटन की बातों में मत आना।
इतना कहने के बाद दोस्तों ये राफेल जो है एडम को समझाने के बाद वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ ये दोस्तों शैटन जो है गार्डन ऑफ ईडन के अंदर रह रहे सारे जीव जंतुओं पर पूरी तरह से नजर रखता है। वो देखता है कि इस एडम और ईव के पास कौन-कौन से जीव जंतु जा सकते हैं। तो तकरीबन 7 या 8 दिन बाद दोस्तों ये सैटन एक बार फिर से गार्डन ऑफ ईडन में आता है और आकर वो एडम और ईव को ढूंढने लगता है। लेकिन इसका मेन टारगेट जो है दोस्तों वो है ईव। वो ईव को बहला फुसला कर किसी भी तरह से फ्रूट ऑफ नॉलेज को खिलाना चाहता है। अब ये सैटन जैसे ही दोस्तों आया है गार्डन ऑफ ईडन में तो वो इन दोनों को ढूंढ रहा है। और दोस्तों ये आने के बाद एक सर्प का सर्प है वहां पर, उस सांप मतलब कि सांप के शरीर में प्रवेश कर लेता है। कौन? ये सैटन, और एडम और ईव को ढूंढने लगता है। दूसरी तरफ दोस्तों एडम और ईव आपस में बात कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि हमें काम जल्दी खत्म करने के लिए अलग-अलग काम करना होगा। जब हम दोनों एक साथ काम करते हैं तो हम बातों में लग जाते हैं, जिसकी वजह से हम काम नहीं कर पाते। तो हम दोनों अलग-अलग काम करेंगे, जिसकी वजह से हम जल्दी से जल्दी अपना काम खत्म कर सकते हैं। तो दोस्तों पहले तो ये एडम जो है रेडी नहीं होता इस बात को लेकर, लेकिन बाद में कहता है कि ठीक है काम जल्दी खत्म हो जाएगा तो हम समय जो है अपना आपस में बाद में व्यतीत कर लेंगे। ठीक है, तो एडम इस बात के लिए अब रेडी हो गया है। ये बात दोस्तों सैटन को पता चलती है कि ये दोनों अब अलग-अलग होकर काम करेंगे। ये सैटन बहुत खुश हो जाता है और अपना टारगेट बनाता है किसको? ईव को। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था ये सैटन दोस्तों एक सांप के शरीर में प्रवेश कर चुका है। अब ये सांप बनकर दोस्तों एक पेड़ पर जाकर चढ़ जाता है। वहां पर दोस्तों ये ईव के पास जाता है और उससे कहता है कि ईव तुम बहुत ही खूबसूरत हो, मैंने आज से ज्यादा तुमसे ज्यादा खूबसूरत लड़की इस दुनिया में नहीं देखी है, लेकिन तुम इससे भी ज्यादा खूबसूरत दिख सकती हो। अब दोस्तों ये ईव देखती है कि उसके आसपास कोई इंसान तो नहीं है, लेकिन उसे ये आवाज आ कहां से रही है। तो दोस्तों वो एक पेड़ पर देखती है सांप को कि एक सांप जो है इंसान की बोली बोल रहा है। तो ये ईव जो है पहले तो बहुत सरप्राइज्ड होती है कि एक सांप इंसान की बोली कैसे बोल सकता है। तो वो सांप से पूछती है कि तुम इंसान की बोली कैसे बोल रहे हो। तो ये दोस्तों सैटन होता है एक्चुअली सांप के रूप में। वो कहता है कि मैंने फ्रूट ऑफ नॉलेज को खा लिया है, यदि मैं कोई भी काम करना चाहता हूं तो मुझे बस सोचने भर की टाइम लगता है और वो काम मैं सीख जाता हूं। जैसे कि मुझे ईव तुमसे बात करनी थी तो मुझे तुमसे बात करने के लिए इंसान की बोली का आना जरूरी था, तो मैंने फ्रूट ऑफ नॉलेज तो खा ही रखा है, उसकी वजह से मुझे इंसान की बोली भी एकदम आ गई, तो मैं तुमसे बात कर रहा हूं। और यदि तुम इस दुनिया में सबसे खूबसूरत दिखना चाहती हो तो तुम भी फ्रूट ऑफ नॉलेज को खा लो, इस दुनिया में कभी भी तुमसे ज्यादा खूबसूरत और कोई नहीं दिखेगा। ये सैटन दोस्तों उसको ऐसी बात कहता है। अब ईव तो एक लड़की है ना, उसको सुंदरता का फॉर्मूला मिल रहा है फ्री में, तो वो क्यों ना खाए। तो दोस्तों ईव जाती है फ्रूट ऑफ नॉलेज को खाने के लिए, लेकिन ये बहुत ज्यादा हेजिटेट होती है। तो ये सैटन दोस्तों एक और बात इस ईव से कहता है, ये कहता है कि तुम फिक्र मत करो और इसे खा लो, भगवान भी तुमसे यही चाहते हैं, लेकिन बस वो इतना देखना चाहते हैं कि तुम कितने दिन तक इस फ्रूट ऑफ नॉलेज को नहीं खाते हो, बस इससे ज्यादा और कुछ नहीं है। तो दोस्तों ये ईव क्या करती है, फ्रूट ऑफ नॉलेज को खा लेती है। अब फ्रूट ऑफ नॉलेज को खाने के बाद इसे बहुत ही ज्यादा व्याकुलता होती है और ये सीधी जाती है किसके पास, एडम के पास, और एडम से जाकर बताती है कि मैंने फ्रूट ऑफ नॉलेज को खा लिया है। अब ये एडम जो है दोस्तों बहुत ही ज्यादा चिंता करने लगता है, किसके लिए, ईव के लिए। वो कहता है कि भगवान अब तुम्हें सजा देंगे, हो सकता है वो तुम्हें गार्डन ऑफ ईडन से निकाल के बाहर फेंक दें। अब ये एडम दोस्तों इस ईव से जुदा नहीं होना चाहता, इसलिए वो क्या करता है, एडम भी फ्रूट ऑफ नॉलेज को खा लेता है। अब जैसे ही एडम फ्रूट ऑफ नॉलेज को खा लेता है तो इसको दोस्तों कैसी फीलिंग आती है, लस्ट की फीलिंग आती है। तो ये क्या करता है दोस्तों, ईव के साथ फिजिकल रिलेशन बनाता है। अब जैसे ही ये फिजिकल रिलेशन इसके साथ बना लेता है तो सैटन दोस्तों उस सांप के शरीर से निकलकर कहां चला जाता है, नर्क में चला जाता है। नर्क में पेंडामोनियम नाम की जो जगह है वहां पर जाकर अपने साथियों को बताता है कि हमने भगवान की जो बनाई हुई क्रिएशन थी इंसान, उसको करप्ट कर दिया है। दूसरी तरफ दोस्तों ये सारी बातें भगवान को पता चल जाती हैं कि एडम और ईव ने फ्रूट ऑफ नॉलेज को खा लिया है। अब दोस्तों बहुत गुस्सा है भगवान कि इन्होंने ऐसा काम क्यों कर दिया। वो अपने बेटे सन ऑफ गॉड से कहते हैं कि तुम जाओ और एडम और ईव को सजा देकर आओ, लेकिन साथ-साथ उन लोगों को भी सजा देना जिन्होंने एडम और ईव को उकसाया है फल खाने के लिए। तो दोस्तों गॉड ऑफ सन आते हैं कहां पर, गार्डन ऑफ ईडन में। वो सबसे पहले गार्डन ऑफ ईडन में आकर दोस्तों सजा देते हैं किसको, उस सांप को जिसका शरीर दोस्तों सैटन ने इस्तेमाल किया था। वो उस सांप को क्या सजा देते हैं कि तुम आज के बाद कभी भी सीधे नहीं चल पाओगे। तो दोस्तों सांप उसी दिन से टेढ़े चलने लगाए हैं। तो सांप उस दिन से, जैसे कि सांप हम देखते हैं कभी भी वो टेढ़े चलते हैं, तो वो किसने सजा दी थी वो सन ऑफ गॉड ने दी थी। दूसरी सजा दोस्तों वो किसे देते हैं? ईव को देते हैं। ईव से वो कहते हैं कि तुम तुमने अब फिजिकल रिलेशन बना लिए हैं एक दूसरे के साथ, तो ईव तुम्हें अब बच्चों को जन्म देना पड़ेगा और जो बच्चों को जन्म देते समय जो दुख होता है वो तुम्हें, वो असहनीय होता है और वो तुम्हें सहन करना पड़ेगा। तुम्हारे बाद जो पीढ़ियां आएंगी वो पीढ़ी इस दर्द को हमेशा जब बच्चों को जन्म देंगी इसको सहन करती रहेंगी। तो दूसरी सजा किसकी थी दोस्तों? ईव की थी। तीसरी सजा किसकी है दोस्तों? एडम की। एडम से सन ऑफ गॉड कहते हैं कि एडम, चाहे मौसम कोई सा भी हो, सर्दी गर्मी बरसात, तुम्हें अपनी फैमिली के लिए खाना ढूंढने के लिए बाहर जाना ही पड़ेगा, तुम्हें हंटिंग के लिए जाना पड़ेगा, तुम्हें काम करने के लिए जाना पड़ेगा, तुम्हारे लिए कभी भी रेस्ट वाले दिन नहीं आएंगे। तो दोस्तों एडम को भी ये सजा मिल जाती है। अब अगली बात आई दोस्तों सैटन की, कि सैटन को ये सजा देंगे या नहीं। सैटन तो जा चुका है हेल। तो दोस्तों सन ऑफ गॉड जो है इनके पास तो बहुत ताकत है। ये क्या करते हैं दोस्तों, वहीं से गार्डन ऑफ ईडन से ही ये एक सजा देते हैं सैटन को और उसके साथियों को, मतलब कि सारे के सारे डेविल्स को। वो कहते हैं कि तुमने सांप का सहारा लिया था ना हमारी क्रिएशन को करेक्ट करने के लिए, तो तुम आज के बाद सारे के सारे सांप बन जाओगे। तो दोस्तों ये सारे डेविल्स सैटन और उसके साथी सांप बन जाते हैं। इसके बाद कभी भी ये एंजल्स के रूप में कन्वर्ट नहीं होते, ट्रांसफॉर्म नहीं होते, उसके बाद ये हमेशा सांप बनते हैं। तो इसके बाद दोस्तों कहानी में इस सैटन का चैप्टर क्लोज्ड हो गया। तभी दोस्तों ये गॉड द फादर यानी कि भगवान जो है वो भी बहुत गुस्से में हैं। वो कहते हैं कि मुझे एडम और ईव को गार्डन ऑफ ईडन से निकलवाकर कहां फिकवाना है, अर्थ पर, धरती पर फिकवाना है। तो वो अपने एंजल से कहते हैं कि तुम जाओ और अर्थ का टेम्परेचर ऐसा कर दो कि जब सर्दियां हों तो सर्दी बहुत ज्यादा पड़े, गर्मियां हों तो गर्मी बहुत ज्यादा पड़े। वहां का टेम्परेचर गार्डन ऑफ ईडन की तरह नॉर्मल नहीं होना चाहिए। तो ऐसा ही करते हैं भगवान के एंजल्स, वो धरती का वातावरण दोस्तों पूरी तरह से बदल देते हैं कि सर्दियों में सर्दी पड़ती है, यहाँ पर अभी देख रहे होगे आप, और गर्मियों में गर्मी पड़ती है। तो वो उसी श्राप के कारण, उसी सजा के कारण हुआ था। दूसरी तरफ दोस्तों ये एडम और ईव एक दूसरे से लड़ रहे हैं, कह रहे हैं कि तुम्हारी वजह से ये हुआ है। एडम लगा रहा है इल्जाम ईव पर कि तुम्हारी वजह से हमें सजा मिली है, और ईव लगा रही है एडम पर। एडम तो दोस्तों यहां भी इतना भी कह देता है कि भगवान ने तुम्हें बनाया ही क्यों था, भगवान से मैंने क्यों प्रार्थना की थी कि मुझे कोई कंपेनियन चाहिए, तुम्हारी वजह से मैं पूरी मानव जाति अब इस दुख को सहन करेगी। तो दोस्तों ये ईव मान लेती है कि यदि मैं फ्रूट ऑफ नॉलेज को नहीं खाती तो शायद ऐसा नहीं होता। तो ये ईव क्या करती है दोस्तों, आत्महत्या करने के लिए जाती है। तो एडम जो है ईव को रोकता है और कहता है कि जो हमने गलती की है, जो हमें भगवान सजा देंगे, हमें उसे एक्सेप्ट करना चाहिए और जो भी जीवन हमें मिलेगा हम उसको अब गुजारेंगे। लेकिन हम भगवान से प्रार्थना तो कर सकते हैं, क्या पता हमें भगवान माफी कर दे। तो दोस्तों ये एडम और ईव भगवान से अपने द्वारा की गई गलतियों की माफी मांगते हैं कि भगवान हमसे गलती हो गई, तुम हमें माफ कर दो। अब दोस्तों एडम और ईव की रिक्वेस्ट कहां पहुंच जाती है, भगवान के पास पहुंच जाती है कि ये दोनों माफी मांग रहे हैं, लेकिन भगवान तो बहुत ज्यादा गुस्सा हैं। अब ये अपने आर्क एंजल दोस्तों माइकल को भेजते हैं। वो कहते हैं कि तुम जाओ एडम और ईव को गार्डन ऑफ ईडन से निकालकर अर्थ पर फेंक दो, पृथ्वी पर फेंक दो। तो दोस्तों ये भगवान का आदेश लेकर माइकल जाते हैं एडम और ईव के पास और कहते हैं कि तुम्हें गार्डन ऑफ ईडन को छोड़कर अब पृथ्वी पर जाना पड़ेगा। ये दोनों दोस्तों एडम और ईव बहुत दुखी हो जाते हैं, लेकिन माइकल एक बात और कहता है एडम से कि जाने से पहले वहां पर एक दृश्य तो देख लो वहां का। अब अब ये माइकल जो है ईव को तो दोस्तों क्या करता है, अपनी शक्तियों से सुला देता है और एडम को पहाड़ियों पर बहुत ही ऊंचाई पर ले जाकर एक दृश्य दिखाता है। वो कहता है कि तुम दुनिया में जा रहे हो, उसका एक सीन तो देख लो, एक दृश्य तो देख लो। वो वहां पर जाकर देखता है कि ईव और बाकी की औरतें जो हैं, जो बाद में पीढ़ियां चलती रहती हैं, वो किस तरह से बच्चों को जन्म देते समय दुख को सहन कर रही हैं। और एडम यानी कि सारे के सारे मेल जो हैं, बाद में पीढ़ी दर पीढ़ी वो खाना तलाश करने के लिए यहां से वहां भटक रहे हैं। दोस्तों मैं एक और बात बता देता हूं, जब यहां पर ये डेविल्स जो थे सारे के सारे सांप बन गए थे, तो ये कहां पर थे, पेंडामोनियम नाम की जो जगह है उसके अंदर थे। लेकिन दो डेविल्स तब भी सांप नहीं बने थे क्योंकि वो द्वारपाल थे और बाहर थे उस जगह से। वो कौन है, सिन और डेथ। तो दोस्तों जब ये धरती पर एडम और ईव आएंगे तो इन्हें दोस्तों सिन मिलेगा, मतलब कि पाप भी धरती पे मिलेगा। मानव जाति इतने ज्यादा पाप करने लगेगी कि एक दूसरे के खून की प्यासी रहेगी और बाद में उन्हें डेथ को भी प्राप्त होना पड़ेगा। ये सारी चीजें दोस्तों अभी तक चलती हुई आ रही हैं। और उसके बाद दोस्तों ये माइकल बताते हैं कि एक दिन ऐसी बाढ़ आएगी कि जिसमें पूरी की पूरी मानव जाति का विनाश हो जाएगा, पूरी की पूरी मानव जाति है वो खत्म हो जाएगी, लेकिन फिर भी एक इंसान बचेगा जिसका नाम है दोस्तों नूह। नूह बचेगा, वो कुछ जंतु को, जीव जंतुओं को लेकर एक बोट में कहीं दूसरे कॉन्टिनेंट पे चला जाएगा। उसके बाद मेरे बेटे जो हैं, सन ऑफ गॉड जो हैं, वो लेंगे जन्म धरती पर, किसके रूप में दोस्तों? जीसस क्राइस्ट के रूप में। और वो मानव जाति के जो सारे पाप हैं, जो सारी सजा हैं, उन्हें खत्म करने के लिए सारे पाप वो अपने ऊपर ले लेंगे। उसके बाद एक नई मानव जाति का दोस्तों निर्माण होगा। इसी विजन के बाद दोस्तों ये माइकल क्या करता है, इस एडम को और ईव को धरती पर फेंक देता है। इसी के साथ दोस्तों ये कहानी भी खत्म हो जाती है। I hope आपको ये कहानी अच्छे से समझ में आई होगी। मिलते हैं एक और नए लेक्चर के साथ, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।